हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। डियर, अगर आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बीएड प्रवेश परीक्षा आपने देने जा रहे हैं 2022 में और आप इच्छुक हैं कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय से आप बीएड कीजिएगा, तो उसके लिए लेटेस्ट न्यूज़ है आपका कि एंट्रेंस एग्ज़ाम कब तक होगा और एक सीट पर कितने बच्चों का दावेदारी है, आपकी पॉसिबिलिटी कितनी ज़्यादा है और एंट्रेंस एग्जामिनेशन का एडमिट कार्ड कब तक आ जाएगा। ठीक है, तो जैसे आपको पता है कि लास्ट जो डेट था 8 जुलाई था, ठीक है, फॉर्म भरने का लास्ट 8 जुलाई था, तो अभी अपडेट आ गया है पूरा, तो उन्हीं अपडेट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो देखो यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से देख पाएंगे कि बीएड में एक सीट के लिए 16 दावेदार हैं, मतलब अगर एक सीट है तो वहाँ पर 16 बच्चे फाइट कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन में। It means कि कंपटीशन टफ है my dear, ठीक है, क्योंकि सबको पता है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय से अगर बीएड करते हो तो एजुकेशन जो आपको मिलेगा वो हाई क्वालिटी का रहेगा। ठीक है, सो इसीलिए सोलह दावेदार हैं और ये हर ईयर होता है, ऐसा नहीं कि इस साल ही ज़्यादा बच्चे आ गए हैं, हर साल होता है। एक सौ अठारी, एक सौ अट्ठासी सीट है, वन एटी एट टोटल सीट है और दावेदारी जो बच्चों ने फॉर्म भरा है वो 3141। अब 16 में से मैं आपको बताऊं तो इसमें 6 बच्चे जो होंगे वो सिंसियर नहीं होंगे, तो ओवरऑल एक सीट पे 10 बच्चे होंगे जो कि पढ़ने वाले होंगे। तो अगर आपको लेना है तो आपको सीट अगर लेना है तो बिल्कुल आपको मेहनत करना होगा। ठीक है, ओके डियर, नेक्स्ट बात करते हैं कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो कब तक आ जाएगा। देखो इन्होंने साफ-साफ एक चीज़ बोल दिया है कि जो आपका एडमिट कार्ड है ना, जो एडमिट कार्ड है, देखो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन तो पाँच मतलब आपको फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे नोटिस अगर करेंगे तो अगस्त के प्रथम सप्ताह प्रवेश परीक्षा होगा, तो अगस्त के फर्स्ट वीक में आपका हो जाएगा और जुलाई, जुलाई में आपके आ, लास्ट जुलाई, ठीक है, क्योंकि एक हफ्ता पहले ही एडमिट आ जाता है, तो आ, जुलाई में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। क्लियर है, तो एडमिट कार्ड भी आपका आ जाएगा लास्ट जुलाई में। ठीक है, लास्ट जुलाई में मतलब आप आपका मान के चलिए पच्चीस, पच्चीस जुलाई तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम होगा। ठीक है, क्लियर, क्लियर है। तो इसको लेकर आपको कोई असमंजस नहीं होना चाहिए। 8 जुलाई तक पूरी हो गया है आपका और अब बच्चे मेहनत करने की ज़रूरत है, आप लोगों को एफर्ट लगाने की ज़रूरत है, अच्छे से तैयारी करिए। ठीक है, और कुछ पूछना होगा, कुछ क्वेरीज हैं आपके मन में, फिर आप क्वेश्चन कर सकते हो, पूछ सकते हो, आपको रिप्लाई किया जाएगा। यही एक इन्फॉर्मेशन था, इन्फॉर्मेशन पसंद आया है तो डेफिनेटली लाइक कीजिए सेशन को और धन्यवाद।